सभी को मेरा नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Parveen Dhundwa में। इस वीडियो में हम टॉपिक कवर करने वाले हैं मतदाता सूची से डबल वोट को किस प्रकार से हटाया जा सकता है। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना Garuda ऐप ओपन कर लेना है। उसके बाद डैशबोर्ड के बिल्कुल लेफ्ट साइड में आप देख पा रहे हैं थ्री डॉट्स पर क्लिक कर देना है और फॉर्म्स पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आप सभी बीएलओ साथियों को पता ही है फॉर्म नंबर सात डिलीशन के लिए यूज़ किया जाता है। तो हम सेकंड जो फॉर्म है वहाँ पर क्लिक कर देते हैं, डिलीशन फॉर्म सेवन। उसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दीजिए। डबल वोट को हम दो प्रकार से मतदाता सूची से हटा सकते हैं, यानी स्वयं जिस व्यक्ति की डबल वोट है वो व्यक्ति भी डबल वोट को कटवाने के लिए अप्लाई कर सकता है। उस केस में व्यक्ति की डिटेल दोनों जगह पर सेम हो जा हो सकती है। उसके अलावा रिक्वेस्ट भी की जा सकती है, परिवार का कोई सदस्य भी रिक्वेस्ट कर सकता है वोट डिलीट करने के लिए। तो हम दोनों तरीके से फार्म को आपको फिल करके दिखाएंगे। सबसे पहले सेल्फ डिलीशन में किस प्रकार से वोट हटवाई जा सकती है, यानी यहाँ पर जो आप वोट डालेंगे वो एप्लीकेंट होता है, यानी स्वयं भी व्यक्ति एप्लीकेंट हो सकता है। जिस वोट को नहीं हटवाना चाहता वो वोट यहाँ पर डाली जा सकती है। उसके अलावा नेक्स्ट कॉलम में जिस वोट को हटा हटाया जाना है वो भी डिटेल डाली जा सकती है, या दोनों जगह सेम डिटेल भी डाल के सेल्फ डिलीशन वोट को करवाया जा सकता है। तो हम शुरू करते हैं किस प्रकार से स्टेप टू स्टेप आपको बताते हैं। हमने एपिक नंबर एप्लीकेंट का फिल कर दिया है। उसके बाद फैच डिटेल पर क्लिक कर देना है। आपको रिकॉर्ड फाउंड हो जाता है। उसके बाद प्रोसीड बटन पर क्लिक कर दीजिए। मतदाता की पूरी डिटेल एप्लीकेंट की आपके सामने शो होती है। उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जो ऑप्शन आपने सेलेक्ट करना है वो आपको बता दें, यदि आपकी वोट आप स्वयं कटवा रहे हैं तो सेल्फ डिलीशन रिक्वेस्ट यहाँ क्लिक कर दीजिए। इससे क्या होगा कि जो नेक्स्ट आपका स्टेप है, जहाँ पर नेक्स्ट कॉलमों में आपको डिटेल डालनी है, वो अपने आप सेलेक्ट हो जाती है। एक बार मैंने सेल्फ डिलीशन रिक्वेस्ट पर क्लिक किया और नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दिया। ये देखिए वही डिटेल शो हो जाती है जो आप एप्लीकेंट वाले कॉलम में डाल के आए हैं, यानी मतदाता स्वयं की वोट हटवाना चाहता है तो यहाँ पर डिटेल सेम हो जाती है। यहाँ केवल आपको इस केस में manually house number, street, village town, post office और तहसील और पिन कोड, ये छः कॉलम है जो मैनुअली फिल करने हैं। बाकी डिटेल आपकी अपने आप फैच हो जाती है सेल्फ डिलीशन का ऑप्शन सिलेक्ट करने से।
तो यदि मतदाता स्वयं वोट न कटवा कर रिक्वेस्ट की जा रही है तो वो भी एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको पहले कॉलम पर क्लिक कर क्लिक करना है, सिलेक्ट कर लेना है रिक्वेस्ट फॉर डिलीशन, यानी रिक्वेस्ट की जा रही है वोट हटवाने के लिए एप्लीकेंट के माध्यम से। नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको वो डिटेल यहाँ फिल करनी है जिस एपिक नंबर को, जिस वोट को आप मतदाता सूची से हटवाना चाहते हैं। दोबारा ध्यान से सुनिए, यदि आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं वोट हटवाने के लिए तो पहले एप्लीकेंट की डिटेल डाली जाएगी बिल्कुल फार्म के शुरू में। उसके बाद सेल्फ डिलीशन जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट न करते हुए रिक्वेस्ट फॉर डिलीशन का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो दोनों जगह डिटेल अलग-अलग होगी। यानी पहले वो डिटेल होगी जो वोट कटवाना चाहता है और दूसरे स्थान पर जिसकी वोट कटाई जानी है, यानी जिसकी वोट हमें डिलीट करनी है। तो हमने ऑप्शन पहला सेलेक्ट किया है रिक्वेस्ट फॉर डिलीशन। यहाँ पर उस व्यक्ति की डिटेल आपने फिल कर देनी है जिस व्यक्ति की वोट मतदाता सूची से हटाई जानी है। तो हम यहाँ पर एक बार एपिक नंबर डाल देते हैं। उसके बाद आपको फैच डिटेल पर क्लिक कर देना है। आप देख पा रहे हैं यहाँ जो डिटेल आई है वो किसी अन्य व्यक्ति की आई है और जो पहले डिटेल डाली थी वो किसी अन्य व्यक्ति की थी। तो यहाँ पर वो डिटेल डाली गई है जिस व्यक्ति की वोट मतदाता सूची से हटाई जानी है। हाउस नंबर, स्ट्रीट एरिया, ये सभी जो छह ऑप्शन है वो आपको मैनुअली फिल कर देने हैं। उसके बाद आपको ये मैनुअली फिल कर देना है। नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर वोट हटाए जाने का रीज़न आपको सिलेक्ट करने कर लेना है, यानी किस कारण से वोट हटाई जा रही है। डेड हो तो डेड पर क्लिक कर दीजिए। आपको पता ही है सेल्फ डिलीशन डेड व्यक्ति नहीं कर सकता। और आपको वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बताया था वोट डबल है तो कौन सा ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है, मैं एक बार आपको बता देता हूँ। ऑल ऑलरेडी इनरोल्ड यानी मतदाता सूची में पहले से ही नाम दर्ज है, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ एप्लीकेंट की डिटेल आपको दोबारा से दिखाई देगी, एप्लीकेंट का एपिक नंबर, उसके बाद उसका नाम। यदि सेल्फ डिलीशन है तो दोनों जगह सेम डेट डिटेल आपको शो होगी। तो हम ये जो पूरा फार्म है हम दोनों तरीके से दिखा चुके हैं आपको। सेल्फ डिलीशन में डिटेल दोनों जगह अपने आप उठा लेता है और उसी प्रकार से रिक्वेस्ट में आपको दूसरे जो कॉलम है जहां जिस व्यक्ति की वोट हटाई जानी है, रिक्वेस्ट की गई है, उस व्यक्ति की डिटेल डाल के आपको फार, फार्म को स्टेप टू स्टेप आगे फिल कर देना है। इस प्रकार से आपको उस स्थान का यहाँ नाम डाल देना जहाँ से आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद बीएलओ साथियों आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर एप्लीकेंट का फिल कर देना है, जो नया ऑप्शन ऐड हुआ है फॉर्म नंबर सेवन में, Garuda ऐप। यानी जो व्यक्ति वोट हटवाना चाहता है, यानी स्वयं हटवाना चाहता है तो एप्लीकेंट का मोबाइल नंबर आप यहाँ पर एक ही होगा। यदि कोई अन्य व्यक्ति रिक्वेस्ट कर रहा है तो उसका मोबाइल नंबर आप यहाँ डालिए। यदि उस स्वयं का मोबाइल नंबर नहीं है, उसी के नीचे नेक्स्ट कॉलम में मोबाइल नंबर ऑफ एप्ली रिलेटिव, यहाँ पर उसका नंबर डाला जा सकता है। तो हमारे एप्लीकेंट का नंबर हमारे पास है तो मैंने वो डाल दिया। उसके बाद डन बटन पर क्लिक कर देना। इस प्रकार से आपको प्रीव्यू शो होगा। आप पाँच मिनट तक इस डिटेल को चेक कर सकते हैं। एक बार आपको बता दें, प्रीव्यू में
इस प्रकार से मेरे प्रिय बीएलओ साथियों, आप प्रीव्यू में चेक कर सकते हैं, अच्छे से चेक कर लें। सबसे पहले ऊपर वाले जो कॉलम है वहाँ पर उस व्यक्ति की डिटेल शो होगी जो वोट हटवाने वाला है, यानी जिसने रिक्वेस्ट की है। उसके बाद नीचे जो डिटेल है वो उस व्यक्ति की डिटेल है जिसका वोट मतदाता सूची से हटाया जाना है, यानी इस व्यक्ति की डिटेल हट जाएगी मतदाता सूची से। ये बीएलओ साथी बिल्कुल ध्यान दें ताकि किसी भी व्यक्ति का वोट गलत न कट जाए, डिलीट न हो जाए और आपको कोई समस्या समस्या न आए। इसलिए मैं आपको बार बार ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। सेल्फ डिलीशन में दोनों जगह सेम डिटेल होगी, ये आप अच्छे से जान लें। तो इस प्रकार से डिटेल अच्छे से चेक करें। आपकी डिटेल में कोई कमी है, आपका कोई ऑप्शन गलत फीड हो गया तो क्रॉस वाले बटन से आप दोबारा से फार्म को चेक कर सकते हैं। उसके बाद डन बटन पर क्लिक कर देना है और कन्फर्म बटन पर क्लिक कर दीजिए। इस प्रकार से आपका जो फार्म नंबर सात डबल एंट्री हटाने के लिए, यानी डबल वोट मतदाता सूची हटाने के लिए इस प्रकार से कंप्लीट हो जाता है और आपको मैसेज मिल जाता है your form submitted successfully और रेफरेंस आईडी उसके साथ ही जिस डेट को आप फार्म अप्लाई कर रहे हैं। इस प्रकार से आप डबल वोट हटवा सकते हैं। और एक बात बीएलओ साथियों, वोट हटाने से पहले आप अपने जो भी वोट हटवाने वाला है उसके डॉक्यूमेंट बिल्कुल सेव रखें, उनसे लिखवा लें ताकि भविष्य में आपको कोई भी समस्या का सामना न करना पड़े। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। यदि कोई ऑप्शन हमसे छूट गया तो वो भी कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।